तो दोस्तो एक और सांदार वीडियो में आपका सुवागत है तो भई अगर आपको पैसो की अरजायन जरूरत है तो भई इस वीडियो का आप जरूरत देखे अगर आपको पैसो की जरूरत भी नहीं है तो आपको बहुत जादा मापर इंट्रेस्ट वगिरा देना पड़ सकता है दोस्तो इसलिए मैं आपको रैफर करता हूँ अगर दोस्तो आप यहां से इस application को आप download कर लेते हो इसमें दोस्तो आप यहां पर अपना account कर लेते हो यानि किसी को मैं बंदे को यह application का suggestion कर दूँ किसी को भी बता हूँ इस application का नाम उझिए पर लोन मिलता है मैंने आज तर जिस भी बंदे को इस application का नाम बताया है उसी बंदे को 100% कुछ न कुछ लोन अवेशे मिला है दोस्तों ये वीडियो आपके बहुत special होने वाली है अगर दोस्तों आपको जानना है कि अप्लिकेशन के नाम क्या होने वाला है RG और NBFC रिजिस्टर एप्लिकेशन होने वाली है अगर हम बात करें तो दोस्तों यहां पर बहुत ही अच्छे कासे इसके डाउनलोडर होने वाले है पूरा प्रोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ और दोस्तों मेरे पास में काफे सारे कमेंट्स ये भी आ रहा है थे कि आप जो आप अप अप्लिकेशन बताते हो आपकी जो लिमिट होती है आप अपने बैंकवार में ट्रांसपर करके नहीं दिखाते है आज की वीडियो में दोस्तों मैं अपने जो limit मेरे को मिली है उसको मैं directly अपना back on में transfer करके भी आपको दिखाने वाला हूँ दोस्तों वीडियो को याज दर जोड़ेखना वीडियो चुल लाइक कर देना अगर दोस्तो अभी तक पर आपके इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी जाकर इस चैनल को सब्सक्राइब चरूब कर देना तो दोस्तो वीडियो को सुरूब करते हैं तो भई यह application क्या करती है जो आपको limit प्रवाइड करवाती है वो जो limit आपको मिलती है level by level आपकी जो limit होती है उसको increase करती है अगर हम दोस्तो बात करें इसकी limit की कि आपको यहाँ पर maximum limit कितनी मिननी वाली है तो दोस्तो यहाँ पर एक लाग रुपए की इनकी maximum limit होती है वो दोस्तो आपकी level up to यहाँ पर होती ही चली जाएगी जैसे कि दोस्तो मेरे case हो मैंने यहाँ पर limit को मैंने यहाँ पर वैसे तो इसमें account वैसे ही already मैंने इसमें create कर रखा है और इस application के मैंने यहाँ पर एक बार loan अपलाई करके यहाँ पर ले भी लिया है यहाँ पर दोस्तो में आपको अगर मैंको loan लेना है तो दोस्तो मैं यहाँ पर add क्या करना है मैरे को get this loan पर मैं यहाँ पर click करूँगा जैसे मैं यहाँ पर click करूँगा जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसमें 11 level होते है 11 level तक आपकी जो limit होती है जैसे कि दोस्तों आप सभी देख पा रहे हैं यहां पर get this loan पर आपको click करना है जैसे आप click करोगे आपके पास में ऐसा option आपके पास में आ जाएगा है जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि अभी मेरी जो है कि 2000 रुपए की जो limit है वो कि यहां पर अभी मेरे पास में 100 हो रही है repayment करने का time आपका जो time period रहने वाला है 62 दिन का repayment का आपका time रहने वाला है अगर हम बात करें कि date क्या होने वाली है date भी मैं यहां पर आपको दिखा देता हूँ जो मेरी first EMI जाएगी वो यहां से आज से 6 तरीक में जाएगी यानि कि 6 मही में जाएगी यानि कि आपके लगबग लगबग बैढ़ जाते हैं आपके उसके जो second आपकी जाएगी मेरे पास में as interface आ जाता है किस loan purpose के लिए आप loan को ले रहे हो वो डाल देना है जो भी आपकी marriage status होगी वो डाल देनी है जो भी आपकी जो पढ़ाई होगी यानि कि जो आपकी educational होगी वो डाल देनी है housing type यानि कि आप self employee हो या फिर आप कहीं पर granted रह रहे हैं वो डाल देना है occupation क्या करते हैं आप वो डाल देना है जैसे कि मेरे case में आप पर self employee हो तो दोस्तों आप गब रहने की कोई भी ज़रौत नहीं है आपको यहाँ पर कोई भी back stand में कोई भी salary slip देने की कोई भी ज़रौत नहीं पढ़ने वाली है यहाँ पर आपको regularly यहाँ पर type करना है yes I confirm पर click कर देना है दोस्तों मेरे पास में यह already इसलिए आये हैं क्योंकि मैंने इसमें already एक account अपना create किया हुआ है मेरा level 2 है जैसे कि मैंने पहले बता चुका हूँ मैं आपको और मैं यहाँ पर yes I confirm पर click करूँगा मेरे पास में ऐसा interface आ जाएगा यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर क्या करने यहाँ यह बता रहा है your loan is under evaluation यानि कि मेरा जो loan है वो under process में जा चुका है मेरे को यहाँ से एक से दो मिनट मेरे को wait करना है वैसे तो यह बोल रहा है कि अभी जो आपकी limit होगी वो आपकी SMS द्वारा बता दिये जाएगी या फिर आपकी email पर जले जाएगा मैं दोस्तों अभी यहाँ पर दो मिनट wait कर लेता हूँ जैसे मैं wait करता हूँ मेरे पास में यहाँ पर interface आ जाता है जैसे मैं application को यहाँ पर back करता हूँ मेरे पास में यहाँ पर in progress का मेरे पास में options हो हो रहा है मैं भी यहाँ पर दो मिनट wait कर लेता हूँ जैसे मैं दो मिनट wait करता हूँ मेरे पास में ऐसा interface आ जाता है complete process हो चुका है जो मेरे limit है वो मेरे bank account में transfer करने के लिए बिल्कुल ready है मेरे को सिर्फ क्या करना है यहाँ पर मेरे को click करना है यहाँ पर जैसे मैं click करूँगा मेरे पास में option आ जाएगा कुछ ऐसा जैसे कि दोस्तों आप सभी देख पा रहे होंगे यहाँ पर you can start level up a loan at यानि कि जो भी आपकी limit है जितने भी जैसे कि मेरे को 2000 रुपे की limit मिली हुए जैसे मैं इसको repayment कर दूँगा जो मेरा level होगा वो up कर दिया जाएगा दोस्तों यहाँ पर क्या करना है आपका principal amount जो होने वाला है वो 2483 होने वाला है जो आपकी जो processing fees लगने वाली है वो दोस्तों यहाँ पर 483 रुपे की आपकी यहाँ पर fees लगने वाली है यानि कि ABNOF इनका कुछ offer चला है जिसके कर आपकी जो processing fees है वो कुछ कम की गई है यानि कि पहले 619 रुपे थी अब 294 रुपे की आपकी जो processing fees लगने वाली है वो लगने वाली है तीन महिन के अंदर अंदर आपको repayment करना पड़ेगा बहुत ही अच्छी कासी application है और दोस्तों जो आपकी first EMI रहने वाली है 1346 रुपे की first EMI रहेगी वो आप देख लेना जोड़के टोटल कितनी रुपे पैट थे हैं 1326 रुपे आपको यहाँ पर repayment आपको करना पड़ेगा यहाँ पर करने के लिए accept this offer पर आपको click करना है जैसे आप click कर देते हो और अपना जो repayment होता है वो simple से step करके हाँ पर follow करके आप अपना repayment को जमा कर सकते हो उसके बाद में जो आपका level होगा वो दोस्तो अप कर दिया जाएगा यानि कि आपकी जो limit है वो increase कर दी जाएगी दोस्तो पहले क्या करना पड़ता है आपको पहले यहां से थोड़ा ही amount लेना पड़ता है इसलिए दोस्तो यह जो है कि level app level app कर करके आपकी जो limit है एक लाग रुपय तक increase कर दी जाती है यह application क्या होने वाले application का नाम क्या होने वाला दोस्तो application का link आपको description box में आपको मिल जाएगा या फिर आप telegram group को join कर लीजिए वहाँ पर भी आपको मिल जाएगा जैसे दोस्तो आप description box को आप open करोगे वहाँ पर एक link मिल जाएगा उसको दोस्तो आपको open करना है play store से आसानी से आपको download कर देना है वैसे दोस्तो मैं आपको यह बोगत ही अच्छी application होने वाली है नेचे की साइड में आपको लिंक मिल जाएगा डाउनलोड कीजिए इसमें एक अकाउंट किरियेट कीजिए और दोस्तो जो भी आपका लेवल है वो दोस्ति यहां पर अपना एकसेप्ट कर लीजिए अपने जो लिमिट है उसको अपने बैक काउन में ट्रांसपर कर लीजिए आई होप दोस्तों यह जानकारी आपको बहुत अच्छी रही हो वीडियो च्छी लाइक कीजिए अगर दोस्तों अभी तक भी आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी जाकर इस चैनल को सब्सक्राइब चलू किजिए झाल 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 झाल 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 झाल